नमस्कार, Hindustan News Daily में आप सभी का स्वागत है। HP 3 साल में 6000 नौकरियां कम करेगा क्योंकि PC की मांग घटी है। HP इन अगले 3 वर्षों में कर्मचारियों की संख्या में कटौती करेगा और मुनाफे में कटौती करने वाले व्यक्तिगत कंप्यूटर की घटी मांग के बीच अपने रियल एस्टेट फुटप्रिंट को कम करेगा। प्रमुख टेक कंपनियों द्वारा छंटनी की घोषणा के बाद HP इन अगले 3 वर्षों में 6000 नौकरियों तक की कटौती करने अपने कार्यबल को कम करने के लिए तैयार है। पर्सनल कंप्यूटर जिसने घटती मांग के बीच मुनाफे में कटौती की है। समाचार एजेंसी ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार कंपनी ने नोट किया कि अक्टूबर 2023 को समाप्त होने वाली वित्तीय वर्ष में कुछ वस्तुओं को छोड़कर कमाई 3.20 से 3.60 प्रति शेयर होगी। प्रमुख कार्यकारी अधिकारी एनरिक लॉरेंस ने एक साक्षात्कार में कहा कि पूर्वानुमान वित्तीय वर्ष में कंप्यूटर की बिक्री में 10% की गिरावट को ध्यान में रखता है। सीईओ ने कहा कि कंपनी को एक चुनौतीपूर्ण बाजार माहौल की उम्मीद है। लॉरेंस ने कहा कि लागत में कटौती के अपने प्रयास में HP अगले 3 वर्षों में अपने 61,000 कर्मचारियों वैश्विक कार्यबल में से 10% की कटौती करेगा और अपने रियल एस्टेट फुटप्रिंट को कम करेगा। इस दौरान HP की कमाई पर पड़े कुछ प्रभाव। ज़्यादातर कंप्यूटर बेचकर कमाई करने वाले प्रौद्योगिकी फर्म को PC की मांग में गिरावट का सामना करना पड़ा। अंततः उपभोक्ता उत्पादकों के साथ शुरू हुआ, लेकिन धीरे धीरे फैल गया क्योंकि कंपनियां अपने कर्मचारियों को कम करती रही और प्रौद्योगिकी निवेश पर अंकुश लगाती रही। साथ ही पर्सनल सिस्टम ग्रुप्स में बिक्री, जिसमें कंप्यूटर व्यवसाय शामिल हैं, उपभोक्ता राजस्व में 25% की गिरावट के कारण 13% गिरावट 10.3 बिलियन डॉलर हो गई। प्रिंटिंग यूनिट में बिक्री 7% गिरावट 4.5 अरब डॉलर रह गई। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसी न्यूज़ सुनने के लिए हमारे चैनल Hindustan News Daily को subscribe and like and share करें। धन्यवाद।